Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए 15 जनवरी के जितने भी Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे वो सभी लेकर आई हूँ। हर एक क्वेश्चन को मैंने यहाँ पर डिटेल में डिस्कस किया है, तो आप लोग क्वेश्चंस की डिटेल ज़रूर देखें, क्योंकि डिटेल से आप लोगों की Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके के भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, देश की सबसे छोटी ऑर्गन डोनर कौन बनी है? तो धनिष्ठा देश की सबसे छोटी ऑर्गन डोनर बनी है। इनके बारे में बात कर लेते हैं कि ये कितने साल की हैं या फिर कितने महीने की हैं। तो दिल्ली के रोहिणी में रहने वाली धनिष्ठा 8 जनवरी की शाम को खेलते समय फर्स्ट फ्लोर की बालकनी से गिर गई थी। इसी के दौरान डॉक्टरों ने 11 जनवरी को उसे ब्रेन डेड घोषित कर दिया था और अपनी ज़िंदगी के महज 20 महीने बाद, यानी कि ये सिर्फ 20 महीने की हैं, तो ये जानलेवा हादसे की शिकार हो गई थी। तो धनिष्ठा देश की सबसे छोटी ऑर्गन डोनर बन गई हैं। जब अस्पताल में इन्हें ब्रेन डेड घोषित कर दिया गया था तो इनके माता-पिता ने ऑर्गन डोनेट करने का फैसला लिया और धनिष्ठा के हार्ट, किडनी, लीवर और दोनों कॉर्निया से 5 बच्चों को नई जिंदगी मिली है। तो ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला टी ट्वेंटी में सोफी डिवाइन सबसे तेज शतक लगाने वाली महिला क्रिकेटर बनी है, वे किस देश की हैं? तो सोफिया केनिन न्यूजीलैंड देश की हैं। इनके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं। तो न्यूजीलैंड की महिला क्रिकेटर सोफी डिवाइन ने टी ट्वेंटी में 36 बॉल पर शतक जड़कर इतिहास रच दिया है और वे टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज शतक लगाने वाली महिला क्रिकेटर बन गई हैं और इन्होंने 10 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इससे पहले वेस्ट इंडीज की डायंड्रा डॉटिन ने 2010 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ 38 बॉल पर सेंचुरी लगाई थी, लेकिन इन्होंने 36 बॉल पर शतक लगाई है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नेशनल इंटरनेट एक्सचेंज द्वारा भारत की कितनी भाषाओं में फ्री डोमेन की पेशकश की गई है? तो 22 भाषाओं में फ्री डोमेन की पेशकश की गई है। डिटेल में बात कर लेते हैं तो यहाँ इसके तहत किसी में भी पंजीकृत अंतर्राष्ट्रीय डोमेन नाम को रजिस्ट्रार द्वारा बुक किए गए प्रत्येक डोमेन के साथ फ्री निःशुल्क देने का फैसला किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, चौदह जनवरी को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो चौदह जनवरी को विश्व भर में विश्व तर्क दिवस मनाया जाता है, जिसे वर्ल्ड लॉजिक डे भी कहते हैं। इसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं। तो चौदह जनवरी को विश्व भर में विश्व तर्क दिवस यानी कि वर्ल्ड लॉजिक डे मनाया जाता है। और इसे मनाता कौन है? तो इसे यूनेस्को मनाता है। और पहला विश्व तर्क दिवस 14 जनवरी 2019 को विश्व के लगभग 60 स्थानों पर मनाया गया था और यूनेस्को की कार्यकारी परिषद ने आधिकारिक तौर पर 14 जनवरी को विश्व तर्क दिवस के रूप में घोषित किया था। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में किस शहर में आपातकाल घोषित किया है? तो अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने वॉशिंगटन डीसी में आपातकाल घोषित किया है। डिटेल में बात कर लेते हैं। तो यह घोषणा यूएस कैपिटल भवन की सुरक्षा भंग करने के बाद हुई है और इस हिंसक प्रदर्शन में अमेरिका में पाँच लोग मारे गए थे और बहुत लोग जख्मी हो गए थे। तो 11 से 24 जनवरी तक आपातकाल घोषित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, मनीष चौहान को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो मनीष चौहान को पुर्तगाल देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। और यहाँ पुर्तगाल की जो राजधानी है वो है लिस्बन और राष्ट्रपति हैं मार्सेलो रेबेलो डिसूजा और प्रधानमंत्री हैं एंटोनियो कोस्टा। अगला क्वेश्चन है, वार टाइम गैलेंट्री अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो वार टाइम गैलेंट्री अवार्ड से के पलानी को सम्मानित किया जाएगा। कब किया जाएगा? तो ये 26 जनवरी को सम्मानित किया जाएगा। क्यों किया जाएगा? क्योंकि पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में चीन के सैनिकों से झड़प के दौरान हवलदार के पलानी शहीद हो गए थे, इसीलिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। और ये किस राज्य के हैं? तो ये तमिलनाडु के रामनाथपुरम निवासी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली सबसे बड़ी सड़क सुरंग बोरिंग मशीन किस राज्य में लॉन्च की गई है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में लॉन्च की गई है।
डिटेल में बात कर लेते हैं तो हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मुंबई के प्रियदर्शनी पार्क में तटीय सड़क सुरंग बोरिंग मशीन लॉन्च की है और यह भारत की पहली सबसे बड़ी सड़क सुरंग बोरिंग मशीन है और इस मशीन के ज़रिए सुरंग का बोरिंग किया जाएगा और इस मशीन से मुंबई कोस्टल रोड प्रोजेक्ट के लिए सुरंग की खुदाई की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, किस देश की सरकार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चौथी वन प्लेनेट समिट 2021 सम्मेलन की मेजबानी की है? तो ये फ्रांस देश ने की है। डिटेल में बात कर लेते हैं तो 11 जनवरी को वन प्लेनेट समिट 2021 का आयोजन किया गया है और वन प्लेनेट शिखर सम्मेलन एक अंतर्राष्ट्रीय आयोजन है जिसमें जैव विविधता पर ध्यान केंद्रित किया गया है और इस शिखर सम्मेलन का उद्देश्य प्रकृति की सुरक्षा को बढ़ावा देना है और इस शिखर सम्मेलन का आयोजन संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन और विश्व बैंक के सहयोग से किया गया है। और वन प्लेनेट समिट 2021 की जो थीम है वो है let's act together for nature. Last question है, किस राज्य सरकार ने पक्षियों के लिए करुणा अभियान 2021 को शुरू किया है? तो गुजरात राज्य की सरकार ने पक्षियों के लिए करुणा अभियान 2021 को शुरू किया है। डिटेल में बात कर लेते हैं तो हाल ही में राज्य के जूनागढ़, वडोदरा, सूरत और वलसाड में बर्ड फ्लू संक्रमण के मामले देखने को मिले हैं और इसी को देखते हुए गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने पक्षियों को बचाने और बीमार पक्षियों के इलाज के लिए करुणा अभियान 2021 को शुरू किया है। वीडियो यहीं पर एंड होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियोस आप लोगों को मेरे चैनल पर देखने को मिलते हैं। Thanks for watching the video.